हेलो फ्रेंच and विल्कम टू माई चैनल और आज हम बनाने वाले हैं यह पैंट स्थेन आप फ्रेंज यह पेपस्तिक कैसे बनाते है इसकी वीडियो मेंने पहले भी बनाए हुई है आप लोग इसको प्रीज देख लीजिये और इसको आप हमें फाइब इंस के मिज़मेन में कात लेना है तो पहले इस पीश ओप पर में हमें गम लगा लेना है हमें यहाँ पर गम लगा लेना है और इसको देखेंगे इसको इस तरह से गम लगा लेना है और अब हमें यहाँ पर इसको इसको पेस्ट करकी जाना है ऐसे यह बहुत आप आप लोग पर ले पेपर स्टीक को बना लेजिए और फाइव इंच के मिजरमेंट में इसको कांट लेजिए और इसके बाद बस गम लगाने की ही बस देरी है और ज्यादा वक भी नहीं लगता देखने में बहुत ही खुबसर लगते हैं ये बहुत आसानी से बन जाता है फ्यंकर ये और बहुत दिनों तक आप इसको यूज कर सकते हैं ये बहुत दिनों तक रहने वाले हैं ये ये च्ञत foods Queens ये पहला जो ये हो गया ये पहला स्टेव हो गया अब हमें इस तरब से इसको हमें गम में गम लगा लेना Zenit i was just as a i principle कि मेने एक एक टीन में लिए ओए है तो यह कुछ कैसे हो जाएंगे औरह भूए Dit package for the ॐखी ऐसे एक लेना है और यहाँ पे यह फेल सी पलाओ यहाँ पार फंहाँ ए्थिद्य। और अब हमें इसको यहां पे पेस्ट कर देना है इस तरह से और अब दूसरी बारी है यहां पे यहां पे लगाना है और यहां पे लगाना है और इसको ऐसे ऐसे पेस्ट करना है और फिर यहां यहां और यहां और वस इसी को रिपीट करके जाना है अब एक पर इस तरफ से और दूसरी बार उस तरफ से देखें फ्रेंज गम तो सुखने में थोड़ा सा वक्त लगीगा लेकिन बनाने के लिए तो बहुत जल्दी बन जाते हैं यह यह बहुत जल्दी बन जाते हैं और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं बस ऐसे ही इसको पेस्ट करके जाना है हमें देखिए यह पुराने न्यूस पेपर जो घर में पढ़े रहते हैं इसका इतना अच्छा यूज होता है ना फ्रेंज आप लोग इसको मतलब बहुत अच्छे तरह से यूज कर सकते हैं पुराने न्यूस पेपर जैसे ही घर में घर में कोने में रहता है कभी पेपर रेक में रहता है लेकिन इसका यूज अगर आप लोग अच्छे ही तरह से यूज करेंगे तो यह बहुत बहुत सही होंगे यह दिखे फ्रेंस देख देखिए फ्रेंज कितने खुब सा लग रहा है नहीं और देखिए फ्रेंज यह हो गया यह हो गया सुखने में तो थोड़ा सा वक्त लेगा लेकिन यह हो गया तो फ्रेंज आज के लिए बस इतना ही थैंक यू